मेरे एक दीदी ने सजेस्ट किया था वेट कम करने के लिए एक डाइट प्लन बनाने के लिए तो थैंक यू फर सजेस्टिंग दो विडियो दोस्तो मैं भी पहले बहुत जादा मोटी थी पर अब मैं पहले से पतली भी हूँ और एनरजी टीग भी और आप भी चाहो तो आप ही बन सकते हो बस आपको एक अच्छा सा डाइट प्लन फॉलो करना पड़ेगा उससे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि पिछली बार मैंने एक्जमफोबिया के उपर एक वीडियो बनाई थी अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी तो आप जाके देख सकते हो तो चले आज का वीडियो स्टार्ट करते है सुबह उत्ते ही आपको हलका गरम पानी या ग्रीन टी, जीरा टी, तर्मरिक टी या नीम्बू टी पीना चाहिए इससे आपकी वेट लॉस की स्पीड बर जाएगी और मेटाबोलिजम भी अच्छी होगी नमबर टू, ब्रेकफास्ट जेनरली कोई भी डायेट प्लान में ब्रेकफास्ट बहुत हलका होता है पर वेट लॉस के लिए आपका ब्रेकफास्ट हेबी होना चाहिए ताकि आपको पूरे दिन जादा भूक ना लगे तो ब्रेकफास्ट में आप एक या दो मल्टी ग्रेन रोटी या स्टफट पराठा कोई भी एक हिल्दी सा सबजी या डाल या दही या देशी खी या हिल्दी चटनी के साथ खा सकते हो और उसके साथ दूत और साथ में विदाउट सुगर टी या कॉफी भी ले सकते हो अगर आप मीट्डे स्नेक को एवट करो तो वो जादा अच्छा होगा पर अगर आपको भूक लगती है तो आप कोई भी एक फल या बेजेटेबल या कुछ ड्राइफ रूट्स खा सकते हो नमबर फो लंच लंच में आप राइस, कोई भी एक हिल्दी सा सबजी या डाल के साथ खा सकते हो लेकिन ओवर इटिंग मत करना नमबर फाइफ, इवनिंग स्नैक इवनिंग स्नैक के लिए ग्रीन टी इस दा बेस्ट ओप्शन पर आप उसकी जगा विदाउट सुगर टी या कॉफी भी ले सकते हो और उसके साथ कुछ डाइफ रूट्स या एक कटोरी चने या दो डाइजेस्टिब बिस्किट भी ले सकते हो नमबर सिक्स, डिनर डिनर के लिए आप मिक्स्ट वेजिटेबल सूप या मिक्स्ट सैलट या ओच या एक भुजिया या पनीर भुजिया या ब्रेड अन एग्स भी ले सकते हो लेकिन अगर ये आपके लिए बहुत ही जादा हार्ट है तो आप एक रोटी या एक कटोरी राइस के साथ एक हिल्दी सा सबजी खा सकते हो नमबर सेवन, बिफोर बेड ड्रिंक एकदम सोने से पहले आप जीरा टी या लेमन टी या टर्मरिक टी ले सकते हो उससे आपकी इम्म्यूनिटी भी स्ट्रॉंग रहती है और बाकी फायदे तो आपको मैं पहले ही बता चुकी हूँ अब मैं आपको कुछ टिप्स भी बताऊंगी नमबर वन, फल को शाम या रात में मत खाना, दिन में ही खाना नमबर टू, रोज आट खंटे की नींद जरूर होना चाहिए नमबर त्री, डिनर को जितनी जल दिखाओगे उतना अच्छा है सारे साथ बजे के अंदर ही डिनर को खा लेना नमबर फो, हर मिल के बीच अट लिस्ट 40 मिनिट गैप रखना नमबर फाइव, अगर आपको डायट प्लैन बहुत मुश्किल लगता है आप कुछ भी खाना चाहते हो, तो जादा से जादा एक्सरसाइस करना तो दोस्तो इस डायट प्लैन और टिप्स को फॉलो करने से आपकी वेट लॉस जरूर होगी मोटा होने से एनरजी चली जाती है और सुन्दर बाडी तो सबको अच्छी लगती है अगर आप भी डायट प्लैन को फॉलो करो, तो ऐसी बाडी आपको भी मिल सकती है अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक, कॉमेंट, शेर और सब्सक्राइब कर देना तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट इस्टे को, तब तक के लिए गुडबाई and लूस समवेट